सो बच्चों, आज जिस फार्मेसी वैकेंसी की हम बात करेंगे वो कहाँ निकली है? देखिए, फार्मासिस्ट, मेडिकल ऑफिसर और क्लिनिकल असिस्टेंट, इन सब की पोस्ट निकली है। Clinics, Aam Aadmi clinics and five municipal corporation में निकली है। कहाँ पर? Under the department of health and family welfare Punjab. तो यहाँ पर फार्मासिस्ट की पोस्ट है। किस तरह से तरह से पोस्ट है, किस तरह से आप अप्लाई करेंगे, क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, सब कुछ हम अच्छे से डिस्कस करेंगे आपसे इस वीडियो में। तो वीडियो के एंड तक बने रहें। अगर बच्चों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। इसी तरह की कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस आप मिस ना कर पाएँ, ना करें, तो इसलिए सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। सारे ही एमसीक्यूज़ और ट्यूटोरियल सब कुछ हम आपको प्रोवाइड करते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर बात करेंगे, देखो देखिए तो ऑनलाइन एप्लीकेशन इसकी स्टार्ट हो जाएगी 27 फरवरी 2023 से, यानी इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है, तो आप फिल कर सकते हैं। अभी क्राइटेरियाज देख लेते हैं किस क्राइटेरिया पे आप फिल कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन की वो 10 मार्च 2023 है, तो काफ़ी कम टाइम है इसके बीच में। जिन जिनको भी लगता है वो जल्दी से अप्लाई करेंगे बच्चे। Walk In Interview है, इसके लिए कोई भी आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपका Walk In Interview है। किस तरह से इंटरव्यू में आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उस पर भी हमने एक वीडियो बनाई थी, तो वो वीडियो आप देख के जाएं। अगर आप जा रहे हैं इसके लिए यहाँ आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को आप देख सकते हैं। फार्मासिस्ट का देखिए इंटरव्यू है 15 मार्च 2023 को। रिजल्ट्स वगैरह भी ये बहुत ही जल्दी डिक्लेयर कर देंगे। 15 मार्च को आपका इंटरव्यू होगा, 20 मार्च तक ही आपको अपने उसका रिजल्ट बता देंगे कि आप सेलेक्ट हुए हैं या नहीं हो पाए हैं किसी वजह से। एलोकेशन कर देंगे आपको, अपनी जॉब दे देंगे आपको, ये आपको अपनी पोजीशंस एलोकेट कर देंगे ये 21 मार्च 2023 तक। तो ये सारी ही प्रोसेस इन्होंने बताई है अपनी। नंबर ऑफ स्टेशंस यहाँ पर सब कुछ बताए गए हैं, कहाँ कहाँ स्टेशंस हैं इनके। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन की अगर बात करें, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो फार्मासिस्ट में मांगा है देखिए डिप्लोमा इन फार्मेसी मांगा है रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए आप फार्मेसी पंजाब फार्मेसी काउंसिल के तहत। तो जो सिर्फ पंजाब वाले बच्चे हैं, हाँ बच्चों, सिर्फ वही अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया के बच्चे अप्लाई नहीं करेंगे। कैंडिडेट जो है देखिए उसके पास अपने मैट्रिक में पंजाबी सब्जेक्ट होना चाहिए, ये मांगा है इन्होंने। एसेंशियल में, डिज़ायरेबल में मांगा है इन्होंने कि अगर डिग्री इन फार्मेसी है तो आपको, आप अगर दो बच्चे हैं, जैसे हमने पहले भी कहा था, अगर दो बच्चे हैं जिस एक के पास डिग्री है और एक के पास डिप्लोमा है, एक ही पोस्ट है, तो डिग्री वाले को प्रेफर किया जाता है। अगर एक्सपीरियंस वगैरह है आपके पास डिस्पेंसिंग में तो वो डिज़ायरेबल है। तो ये सारे ही जो डॉक्यूमेंट्स हैं ना, ये आपको अपने साथ लेके जाने हैं इंटरव्यू की साइट पे। अभी कहाँ किस तरह से होगा वो सब आपको बताते हैं। एज जो है देखिए अप टू 37 ईयर्स तक है। तो ये था देखिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में।
फिर यहाँ पर बच्चों देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन उन्होंने दी है। इन्होंने बोला है कि ये जो एएसी है ये आईटी इनेबल्ड है, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ सब कुछ है जो है वो टेक्नोलॉजी से होता है। इसका मतलब है कि आपको टैबलेट्स या टैब्स दिए जाएंगे, जो भी एंट्री वगैरह आपको करनी होगी पेशेंट्स की, online एंट्री करनी होगी उनके रजिस्ट्रेशन की, उनकी प्रिस्क्रिप्शन की, ड्रग डिस्पेंसिंग जिस हिसाब से आपको करनी है, तो आपको सेल्फ डिक्लेरेशन ज़रूर देना होगा कि आपको आईटी फील्ड की नॉलेज है, आप इस सिस्टम से अडॉप्ट कर पाएंगे अपने आप को। अगर आप नहीं देते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन तो आपका एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इसका ज़रूर आपको ध्यान रखना है, इस बात का सेल्फ डिक्लेरेशन ज़रूर देना है आपको कि आप इन सभी चीज़ों से फैमिलियर हैं। डॉक्यूमेंट्स की अगर बात करें तो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हैं फार्मासिस्ट के, आपकी डेट ऑफ बर्थ, डिग्री या डिप्लोमा जो भी है आपके पास, अगर पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन आपने किया है या पीजी डिप्लोमा आपने किया है तो भी आप लेके जाएंगे। इन शॉर्ट आप जितने भी आपके पास आपके डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं वो आप लेके जाएंगे, अपना experience certificate, registration certificate with Punjab pharmacy council, तो ये सब आपको वहाँ लेके जाना है। और क्या उन्होंने यहाँ पर सभी कुछ बताया गया है कि देखिए आप एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो online सबमिट तो कर देंगे, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इंटरव्यू के लिए आना है। ये लोग जो है खुद ही डिसाइड करेंगे, अपनी इंटरनल ये डिसाइड करेंगे और फिर आपको बताएंगे, जो भी आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर देंगे या ईमेल आईडी देंगे उसके थ्रू आप बताएंगे कि आप सिलेक्ट कर लिए गए हैं इस इनकी इनकी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू फॉर इंटरव्यू या नहीं। तो यही सब यहाँ पर उन्होंने बताया गया है, बताया है। अच्छे से आप एक एक इन्फॉर्मेशन को पढ़ेंगे। अब देखिए हम आपको बताते हैं टर्म्स एंड conditions क्या हैं और किस तरह से आप अप्लाई करेंगे। यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन बताई है फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए क्या क्या होगी आपकी। फार्मासिस्ट जो है देखिए उनको बारह रुपये पर पर्सन दिया जाएगा, पर पेशेंट, जितने भी पेशेंट आते हैं तो एक पेशेंट पर बारह रुपये दिया जाएगा। इसी हिसाब से देखिए कम से कम पचास पेशेंट आप अटेंड करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग आप जोड़ लीजिए कितनी आपकी मंथली सैलरी बनेगी, कितना आपका पर डे बनेगा, उसके हिसाब से मंथली कितनी बनेगी। यहाँ सब यही सब उन्होंने बोला है। ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ पचास पेशेंट ही मिलेंगे, उससे ज़्यादा भी एक्सटेंड हो सकते हैं और उससे ज़्यादा भी आपको पेमेंट मिल सकती है। तो ये पर पेशेंट के हिसाब से यहाँ पर यहाँ पर आपकी सैलरी दी जाएगी आपको। बाकी यहाँ पर एक एक चीज़ें आपको अच्छे से पढ़नी है। देखिए इन्होंने क्या बोला है कि फार्मासिस्ट को सब कुछ ही रजिस्ट्रेशन और जितने भी रिकॉर्ड्स हैं उनको मेंटेन करना अच्छे से आना चाहिए, जो भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनको पूरा करना है। टाइमिंग वगैरह इन्होंने बताई, देखिए समर में आठ से दो बजे तक का होगा, सुबह आठ से दिन में दो बजे तक। विंटर्स में नौ बजे से सुबह नौ बजे से दिन में तीन बजे तक होगा। मंडे टू सैटरडे आपका टाइमिंग होगा, संडे को आपका ऑफ होगा। अगर बहुत ज़्यादा वर्कलोड है तो ये एक्सटेंड भी कर सकते हैं आवर्स को, यहाँ पर इन्होंने ये मेंशन किया है। फिर लास्ट में यहाँ पर देखेंगे क्या बताया है इन्होंने। ये जो है देखिए ये जो पोस्ट है ये वैलिड है एक साल के लिए, वन ईयर के लिए वैलिड है, बट एक्सटेंशन भी हो सकता है। ये सभी कुछ ये ऑर्गेनाइजेशन खुद डिसाइड करेगी। ये देखिए इनका एप्लीकेशन फॉर्म है, online एप्लीकेशन फॉर्म है, बहुत ही छोटा सा है, कुछ ज़्यादा आपको करना नहीं है। कोई भी अगर क्वेरी, कोई भी दिक्कत आ रही है आपको तो आपको ईमेल भेज देना है इस दिए गए ईमेल आईडी पे।
किस तरह से देखिए आपको यहाँ पर अपना नाम मेंशन करना है, डेट ऑफ बर्थ मेंशन करनी है, अपना मोबाइल नंबर देना है, ठीक से सब कुछ ही आपको मेंशन करना है क्योंकि यहीं पर वो आपको कॉन्टैक्ट करेंगे, आपके इंटरव्यू की डिटेल्स वगैरह देंगे। नेम ऑफ द पोस्ट, क्या कौन सी पोस्ट आपको सिलेक्ट करनी है तो फार्मासिस्ट सिलेक्ट कर लेनी है, ईमेल आईडी देना है, अपना पासवर्ड देना है और फिर रजिस्टर कर लेना है। इसके बाद जो भी देखिए कहाँ पर आपकी जॉब, कहाँ पर आपको जाना है इंटरव्यू के लिए, ये सब और कब जाना है ये सब आपको ये बताएंगे अपने आपके दिए गए कॉन्टैक्ट्स में। इन सभी बच्चों, इन सभी चीज़ों जिस जो भी हमने आपको बताई है, इन सभी का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो कहीं जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। Online apply, terms and condition और Official website सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इस वीडियो की। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है आपको किसी भी इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव, इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब बच्चों ज़रूर करें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। So thanks for watching.